तो क्वेश्चन नंबर आपकी किताब का तीन। <clears throat> चलिए एक एक करके पढ़ते जाते हैं और करते जाते हैं। पहला कहता है ओपनिंग स्टॉक है हमारा दस रुपए वाला। और पहले देखिए क्वेश्चन हर किसी को विजुअल है, कमेंट में बता दीजिए फटाफट, क्या क्वेश्चन आपको विजुअल है सभी बच्चों को? क्वेश्चन विजुअल है? मुझे तो दिख रहा है यहाँ पे कि डिस्प्ले पे नजर आ रहा है। पवन, नेहा, निशा, बता दीजिए आपके क्वेश्चन आपको विजुअल है। और बुक होगा तो फिर तो दिक्कत ही नहीं है क्वेश्चन की, क्योंकि आपके पास क्वेश्चंस होंगे। यस, चलिए आइए। <clears throat> क्या कहता है, एक जनवरी को हमारे पास ओपनिंग स्टॉक है, तो हम फर्स्ट जैन को काम कर लें। एक जनवरी, एक एक को ओपनिंग स्टॉक। सर ये ब्लैंक हो जाएगा, है ना, ये भी सर ब्लैंक हो जाएगा। सर ओपनिंग में कितने हमारे पास, दो सौ यूनिट और दस रुपए वाले, तो मतलब कितने रुपए का सामान है हमारे पास, दो हजार, ये टोटल है। चलिए आगे कहता है दस जनवरी को मैंने परचेज कर लिया, तो दस जनवरी को आपने अगर परचेज किया है तो आप रिसिप्ट लिख सकते हैं, परचेज लिखा है तो आप परचेज भी लिख सकते हैं। सर कितने यूनिट खरीदे आपने, चार सौ यूनिट खरीदे, और कितने वाले, बारह, कितने रुपए के हो गए, फोर्टी एट हंड्रेड। सर अब हमारे पास दो प्रकार के स्टॉक, दो टाइप के हो गए, दो सौ और चार सौ, ये दस वाले, ये बारह वाले, ये दो हजार और ये फोर्टी एट हंड्रेड। यहाँ कहता है विड्रॉल, विड्रॉल का मतलब है इशू करना, ठीक है, विड्रॉल का क्या मतलब है यहाँ पे, इशू करना। तो विड्रॉल कितने किए, पाँच सौ। विड्रॉल का मतलब है इशू करना। किस डेट पे विड्रॉल किए हमने, फरवरी बारह, यानी बारह दो को। तो आपका इशू करना लिख दो यहाँ पे सिंपल, ये ब्लैंक रह जाएगा। और आपने इशू कितने किए, पाँच सौ। तो पहले चार सौ रुपए नए वाला जाएगा, क्योंकि लीफो का कंडीशन यही है कि नए वाला पहले बेच दो। तो चार सौ तो नए वाले में से चले जाएगा बारह वाला रेट, और सौ चला जाएगा पुराने वाला दस वाला रेट। तो अड़तालीस सौ ये निकल गए और एक हजार ये निकल गए। अब जो हमारे पास बचा सौ यूनिट बचा है मात्र, और वो भी दस वाला, तो बच गए हमारे पास हजार। इसके बाद सोलह तारीख को फिर खरीदारी कर ली हमने, सोलह दो को आपने परचेज कर लिया।
सोलह तीन को परचेज कर लिया और सोलह तीन को परचेज करा तीन सौ यूनिट, तो ये आ जाएगा तीन सौ और कितने वाला ग्यारह, तो कितने हो गए तैंतीस सौ, ठीक है। इशू जो किया आपने नहीं किया तो ब्लैंक छोड़ दोगे। अब हमारे पास सौ यूनिट हो गए और तीन सौ यूनिट हो गए, ये दस वाले और ये ग्यारह वाले, इसका कीमत एक हजार, इसका कीमत तैंतीस सौ, ठीक है। इसके बाद उन्नीस तारीख को सेल कर दिया दो सौ, तो उन्नीस तीन को हमने इशू कर दिए, कितने करें, कितने यूनिट बेचे दो सौ, तो दो सौ जब बेचे तो अब किसमें से जाएगा, तीन सौ वाले में से जाएगा हमारा, तो दो सौ बेच दिए हमने, इस वाले में से जाएगा क्योंकि लेटेस्ट तो यही है नए वाला, तो ग्यारह के हिसाब से हो गए बाईस सौ रुपए। अब हमारे पास सौ ये बच गए और सौ ये बच गए, ये बच गया दस वाला, ये ग्यारह, इसकी कीमत एक हजार, इसकी कीमत ग्यारह सौ। समझ रहे हो बात को? चलिए इसके बाद कहता है उन्नीस तारीख को सेल कर दिया, उन्नीस को सेल हो गया, फिर तीस को हमने रिसिप्ट कर दिया, तीस को तीस जून, ये उन्नीस पांच है और ये तीस छह है। आपने क्या करा इस दिन, परचेज या रिसिप्ट कह लो, कितने यूनिट, सौ यूनिट, कितने वाले पंद्रह, तो हो गए पंद्रह सौ। अब हमारे पास तीन तरीके का स्टॉक हो गया, सौ, सौ और सौ, ये दस, ग्यारह और पंद्रह, तो एक हजार, ग्यारह सौ और पंद्रह सौ। सवाल में यही बोला गया था, कहता है फॉलोइंग अप्लाइंग inventory, कहता है, कहता है कि कैलकुलेट कॉस्ट, <clears throat> कहता है calculate cost of good sold and ending the inventory. तो sir cost of good sold क्या होगा, इसका टोटल, इशू वाले का टोटल कर दो, तो ये हो जाएगा हमारा, चलिए। चलिए लिखते हैं, कॉस्ट ऑफ जो सामान आपने बेचा है उसका कीमत कितना है, तो इसका टोटल कर लेंगे सर। टोटल क्या आ रहा है बताइए, टोटल क्या आ रहा है?
चलिए ऐसे लिख लेते हैं सर, अड़तालीस सौ एक हजार, अड़तालीस सौ एक हजार और बाईस सौ, आठ हजार। तो ये आ गया हमारा आठ हजार। सर क्लोजिंग inventory पूछा है, तो क्लोजिंग एंड में inventory क्या रह जाएगा सर? एक हजार प्लस ग्यारह सौ प्लस पंद्रह सौ यानी छत्तीस सौ। क्लोजिंग inventory इज छत्तीस सौ। तो लीजिए हमारा ये सवाल हो जाता है कंप्लीट। बताइए किसी को डाउट? बुक में आंसर दे रखा होगा, देख लो बुक में किस तरीके से आंसर दे रखा है। किसी बच्चे का डाउट है तो पूछे, नहीं तो हम अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। दिखाओ दे रखा है, कैसे दिया, अलग से करा है उसमें, हम उसी में कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। छत्तीस सौ और आठ हजार। पीरियोडिक वाला भी इसमें था क्या? नहीं, इसमें तो सिर्फ परपेचुअल है। बुक वालों ने अपनी मर्जी से पीरियोडिक निकाल दिया। पीरियोडिक तो बाद में करेंगे लास्ट में।